अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel Muneeb Bhai vlog. तो आज का जो व्लॉग है वो है मदीना का व्लॉग। तो आप लोगों ने इस व्लॉग को मिस नहीं करना और एंड तक देखना है। मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा इस व्लॉग में कि मैंने कैसे मैं आ, हमारा सफ़र था, हम कहाँ से स्टार्ट किया, कब पहुँचे और हमने क्या क्या किया मदीना में। तो इस कंप्लीट व्लॉग में जो है ना आपको मैं पूरी डिटेल्स दूंगा और एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा कि एप्लीकेशन से परमिट कैसे भी लेना है, कैसे लेना है, ठीक है। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को अपने सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन प्रेस करना है। तो भाई स्टार्टिंग जो है हमारा प्लान जो है क्या कहते हैं, काफ़ी टाइम से हम लोग मदीना नहीं गए थे, तो सोचा क्यों ना रमज़ान के बाद हम लोग प्लान करेंगे मदीना जाने का। तो ये वीकेंड था मेरे पास, फ्री था, तो मैंने कहा चलें इस वीकेंड पे हम लोग प्लान करते हैं मदीना के जाने का। तो हम लोग जो है थर्सडे को निकले हैं, हम लोग तकरीबन तीन बजे निकले हैं और रात को हम लोग तकरीबन एक से डेढ़ बजे हम पहुंच गए थे। आठ घंटे का रास्ता है, आठ से नौ घंटे लग जाते हैं। अगर अगर आप कंटिन्यू चल रहे हो, स्टे नहीं करो तो आठ घंटे लगते हैं, साढ़े सात आठ घंटे लगते हैं। अगर आप बीच में रुक जाओ तो तकरीबन नौ दस घंटे लग जाते हैं। तो अभी जो इस वक्त मैं हूँ ना, मैं होटल से हरम जा रहा हूँ और माशाल्लाह इस टाइम जो है ना तहज्जुद का टाइम है और फ़जर भी पढ़ूँगा इंशाल्लाह और तहज्जुद भी पढ़ के फिर वापस आऊँगा। और इस वक्त जो है ना बारिश हो रही है, कहते हैं ना रहमत बरस रही है, तो रहमत बरस रही है इस टाइम पे। तो बात हो रही थी कि हम लोग निकले हैं नौ दो बजे तक हम रात को पहुंच गए थे मदीना में। तो मस्जिद कुबा में हमने जो है वहाँ पे नफिल अदा की है। फ़जर के टाइम पे हम लोग हरम की तरफ पहुँचे हैं। पहले हमने होटल में सामान रखा, एक घंटे का नैप लिया, उसके बाद हम लोग पहुँच गए हरम में। तो फैमिली को जो है ना हमने बिठाया, क्या कहते हैं फैमिली वाला गेट जो है थ्री थ्री तीन सौ पाँच था तकरीबन, हाँ तीन सौ पाँच से तीन सौ सात पे गेट पे हम लोग थे। तो वहाँ पर इन लोगों को बिठाया। फिर मैं रोज़ा रसूल की तरफ गया, वहाँ पे आ, वहाँ पे आके सलाम पेश किया। फिर वहाँ से फिर मैं जो हूँ आके अंदर हरम में बैठ गया और उसके बाद जो है फिर मैंने अपनी इबादत स्टार्ट कर दी। उसके बाद मेरा जो परमिट था ना, सब अब बात होती है परमिट की, परमिट किस तरह लेना है। अब अब ये कर दिया है कि आपको अगर रियाज़ुल जन्ना जाना हो तो परमिट की बहुत ज़रूरत होती है, बग़ैर परमिट के जाने नहीं देते। एक एप्लीकेशन है नुसुक के नाम से, नुसुक प्ले स्टोर पर जाएं या फिर आप क्या कहते हैं एप्पल आईडी पे जब आप सर्च करें नुसुक के नाम से, उसको आप डाउनलोड कर लें। अच्छा, नुसुक की एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद अगर आप यहाँ के रेजिडेंट हैं, मतलब सऊदी अरब के, तो वो तो आपका अकामा डलेगा, अकामा डालने के बाद आपका नफ़ात खुल जाएगा, उससे आप लॉगिन कर लें, ठीक है। और अगर आप विज़िट पर आए हुए हैं तो विज़िट पर आपका जो बॉर्डर नंबर होता है, बॉर्डर नंबर आपने एंटर करना है, ठीक है। उसके बाद आपने अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। बेशक आपके पास अगर पाकिस्तान का नंबर है या इंडिया का है या फिर आपके पास कोई भी कंट्री का मोबाइल नंबर है, वो एंटर करें और अपना जीमेल आईडी डाल दें। तो आपको कोड आएगा, कोड डालने के बाद आपने उसको वेरीफाई करना है, उसके बाद वो एप्लीकेशन खुल जाएगी। अच्छा, हो ये रहा था कि आ, मर्दों का जो है ना आराम से नुसुक पे जाके ना परमिट मिल जाता है, क्योंकि मर्दों का टाइम काफ़ी ज़्यादा होता है तो उस टाइम पे आपको मिल जाता है। औरतों के लिए थोड़ा सा मुश्किल था क्योंकि औरतों का टाइम सुबह होता है, एक आठ बजे शुरू होता है, आठ से तकरीबन ग्यारह बारह बजे तक होता है, तो ये ज़ोहर से पहले पहले टाइम ख़त्म हो जाता है, और एक शुरू होता है ईशा के बाद। तो औरतों को जो था ना टाइम मिलना बहुत मुश्किल था। हम लोग ट्राई करते रहे करते रहे करते रहे, लेकिन हमें औरतों का नहीं मिला। मुझे तो परमिट मिल ही गया था। देखिए माशाल्लाह इस वक्त बहुत ही ज़बरदस्त सी बारिश भी हो रही है माशाल्लाह। तो मेरा होटल थोड़ा सा दूर था मस्जिद बिलाल की तरफ, तो वहाँ से थोड़ा सा वॉक करके दस मिनट की वॉक थी, वॉक करके जो है हरम में हमने एंटर होना था। और किस गेट से एंटर होऊंगा, जन्नत तो बकी वाला गेट से मैं एंटर होऊंगा अंदर। तो परमानेंट जो है मेरा तीन बजे का था, मैं दोपहर में जुम्मे के दिन तीन बजे का दिन था, जुम्मे के दिन तीन बजे का मेरे पास परमानेंट था। तो परमानेंट ये था कि मैं पहुंच गया था दो चालीस पे, मैं लाइन में लग गया था। लाइन ऐसी थी, काफ़ी ज़्यादा रश था, तो जल्दी जल्दी जो है ना वो लोग क्लियर कर रहे थे। वो तीन चार जगह पे चेकिंग हो रही थी एप्लीकेशन पे, वहाँ पे बार कोड आता है, वो स्कैन करते हैं फिर आपको जाने देते हैं। तो उन्होंने स्कैन किया और बिठाया। उसके बाद जब बारी आई तो मेरी तीन बज के दस मिनट हो रहे थे, तो मैं अंदर रियाज़ुल जन्ना की तरफ गया। तो जाके वहाँ पे मैंने बैठ के नफिल पढ़े, ठीक है, दुआएं की सबके लिए, सबके लिए दुआएं की, सबके नाम लेके दी, जिसका नाम भी नहीं याद भी नहीं आया उनके भी लिए दुआएं की। तो उसके बाद जो है क्या कहते हैं असर का टाइम हो गया। सबसे अच्छी बात थी कि भाई असर मुझे वहाँ पे मिल गई, रियाज़ुल जन्ना के अंदर ही मुझे असर भी पढ़ने को मिल गई। तो असर पढ़ गए, उसके बाद फिर मैं निकला हूँ बाहर, ठीक है, आके जो है फिर क्या कहते हैं मगरिब और इशा पढ़ के फिर हम लोग वापस गए। तो बहुत ही ईज़िली जो है अल्लाह पाक ने ना सारे काम करवाए, मतलब आराम से जो है रियाज़ुल जन्ना भी किया, जन्नतुल बकी भी चले गया, मस्जिद कुबा भी चले गया, ओहद के पहाड़ भी हम लोग ज़ियारा करने गए, तो ज़ियारत करने के लिए गए। और इस वक्त तहज्जुद के टाइम पे माशाल्लाह बारिश भी हो रही थी, मौसम जुम्मे में गर्म था, लेकिन हफ्ते को माशाल्लाह ये हफ्ते का टाइम है, मतलब सैटरडे मॉर्निंग है, और बहुत ही अच्छा सा मौसम था, ठंडी हवा और बारिश साथ में। तो इस गेट से मैं एंटर हो चुका हूँ और एंटर होने के बाद देखिए सामने सामने माशाल्लाह क्या कहते हैं रोज़ा रसूल का गेट सामने ही था और बिल्कुल ही ईज़िली आप जा सकते हैं। अब ये रास्ता देखना, ये रास्ता सारा उन्होंने बंद किया हुआ है। वो क्यों बंद किया हुआ है? अगर आपने अंदर रियाज़ुल जन्ना जाना है तो यहाँ पर आपकी एप्लीकेशन चेक की जाएगी। एप्लीकेशन में आप देखो राइट साइड पे एप्लीकेशन चेक करेंगे। एप्लीकेशन चेक करने के बाद आपको जो है फिर वो अंदर जाने देंगे। विदाउट एप्लीकेशन बिल्कुल भी अलाउ नहीं है, किसी को भी अलाउ नहीं है जाने के लिए। तो उसके बाद हम लोग जो हैं कहाँ, अभी मैं इस मेरा रास्ता बिल्कुल ये था, मैं यहाँ से बिल्कुल ही जाके थोड़ा सा घूम के फिर अंदर के बैठ जाऊँगा मैं। तो माशाल्लाह जो है काफ़ी सारे लोग थे, रश माशाल्लाह माशाल्लाह हर वक्त ही रश रहता है, और जुम्मे का रश तो वैसे ही बहुत होता है।
तो अब इसके बाद जो है मेरा क्या कहते हैं, मैं जिस दिन आया हूँ थर्सडे वाले दिन, उस दिन तो मुझे जन्नतुल बकी का मौका नहीं मिला, लेकिन क्या कहते हैं फ्राइडे को जो है मैंने जन्नतुल बकी जो खुलता है वो एक तो असर के बाद खुल जाता है, ठीक है, और एक फ़जर के बाद खुलता है। तो अभी मैं यहाँ पे फ़जर की नमाज़ पढ़ूँगा और नमाज़ पढ़ने के बाद जो है इंशाअल्लाह जन्नतुल बकी की तरफ जाऊँगा फिर मैं। तो सामने जो है आप दुरूद शरीफ पढ़ लें और सलाम पेश कर लें, सही है। और इस वक्त जो है बिजली भी माशाअल्लाह जो है ना फुल चमक रही है बिजली, और बारिश भी जो है ना हल्की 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 बारिश हो रही है, कभी तेज़ होती है कभी हल्की हो जाती है, लेकिन मौसम जो है बहुत ही माशाअल्लाह ज़बरदस्त मौसम था। और मेरी दुआ है अल्लाह पाक अपने घर में तमाम लोगों को बुलाए, हाज़िरी सबकी लगे, जो लोग अभी तक नहीं गए उन लोगों को भी अल्लाह ताला जो है बुलाए सबको। और वाकई जो है ना यहाँ की मैं कहता हूँ बात ही जो है ना वो अलग है, आपका दिल नहीं करता कि यार वापस जाने का। मेरे पास टाइम कम था क्योंकि ऑफिस की तरफ से इतनी लीव नहीं थी मेरे पास, लेकिन ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने जो टाइम यहाँ पे लगाया हमने बहुत ही अच्छा टाइम था, बहुत ही मज़ा आया हम लोगों को। और यकीन करें कि बहुत ही सुकून, यानी सुकून वाली जगह है ये, कि दिल नहीं करता कि यहाँ से आपने जो है ना वापस जाना है। तो माशाल्लाह जो है आप ये देखें आपके सामने आ, पूरा व्यू है, बारिश भी हो रही है और मौसम भी बहुत ठंडा मौसम है। और इस टाइम जो है ना मतलब आप कहते हैं कि ना सुकून एकदम जो है ना वो मज़ा है इस वक्त। फ़जर के टाइम है, तहज्जुद का टाइम तीन बजे जो है तीन बज के सत्ताईस मिनट पे, मतलब साढ़े तीन पे जो है आपकी तहज्जुद की अज़ान होती है। उसके बाद आप नफिल अदा करें और साढ़े चार बजे जो है फ़जर का टाइम होता है। और फ़जर के बाद जो है फिर जन्नतुल बकी खुलेगा, फिर आप उसकी जन्नतुल बकी पे आप देख ज़ियारत करके सलाम पेश करके और फिर बाहर निकलें, फिर आप रोज़ा रसूल की तरफ आ जाएँ। तो सब चीज़ें करीब थी इस दफ़ा जो है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ करीब थी और बहुत ही सुकून से हमने जो है ना टाइम स्पेंड किया, अपना दुआएं की, इबादत की, माशाअल्लाह मतलब टूर बहुत अच्छा रहा हमारा। और क्या कहते हैं हम लोग, मेरा जो प्लान था इस दफ़ा मैं अपनी गाड़ी में नहीं गया, हम लोग बस में गए, क्योंकि थोड़ा सा रहता है कि होटल्स की वजह से होता है कि होटल जो है आपको दूर मिलते हैं, अगर आप खुद जाओ तो पहले पार्किंग में गाड़ी लगाओ फिर होटल जाओ, या होटल की बेसमेंट में पार्किंग मिले तो उसमें थोड़ा सा होता है डिफ़िकल्ट। तो इस दफ़ा मैंने जो है क्या कहते हैं प्लान किया कि क्यों ना यार बस में जाया जाए, तो हम लोग बस में गए और उसके बाद हम लोग क्या कहते हैं ईज़िली जो है आराम से पहुँच गए। और वापसी मेरी जो थी मतलब सैटरडे संडे की, मतलब सैटरडे नाइट की तकरीबन हम लोग पहुंच गए थे वापस, वापसी के लिए निकल गए थे। तो क्या कहते हैं टाइम अच्छा रहा और अल्हम्दुलिल्लाह इबादत भी बहुत अच्छी, दुआएं भी सबके लिए की। और क्या कहते हैं इसके अलावा जो है मैं आपको अपनी दूसरी और वीडियोस में भी दिखाऊंगा रियाज़ुल जन्ना की मैंने छोटे से क्लिप बनाए थे। मुझे ख़ुद अच्छा नहीं लगता कि जो है ना इबादत के टाइम पे जो है मोबाइल निकाल के वीडियो बनाएं और कुछ करें, लेकिन मैंने थोड़े बहुत क्लिप्स बनाए। ये तो मैंने चलो बाहर का शूट कर लिया कि मैं चलता हुआ जा रहा था, मैंने मौसम भी थोड़ा बहुत अच्छा है, क्यों ना एक लॉन्ग वीडियो मैं शूट कर लूँ और आप लोगों को मैं दिखा भी दूँ। तो इस वक्त देखें आप माशाल्लाह जो है रहमत बरस रही है और माशाल्लाह। तो छोटे छोटे क्लिप्स बनाए हुए हैं, वो भी इंशाल्लाह जो है जल्दी मैं वीडियो शेयर करूँगा, जिसमें रियाज़ुल जन्ना का जो है मेंबर है और रोज़ा रसूल की का रास्ता जो है वो सारी चीज़ें मैं आपको ना अगली वीडियोस में ज़रूर दिखाऊंगा। तो आप लोगों ने जो है ना कहते हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और बेल आइकन भी प्रेस करना है ताकि आपको मज़ीद जो है क्या कहते हैं वीडियोस मैं शेयर करूँ। ठीक है, मदीना की काफ़ी सारी वीडियोस हैं, इंशाल्लाह उसको मैं एडिट करके इंशाल्लाह जल्दी शेयर करूँगा। और अब जो है आ, सामने गेट आ चुका है मेरे राइट साइड पे जो है ये रास्ता जो जा रहा है ये रियाज़ुल जन्ना की तरफ जा रहा है और ये गली है जहाँ से हम सलाम पेश करते हुए निकलते हैं। तो उसके सामने जो है आ, क्या कहते हैं मस्जिद का जो रास्ता है वो भी खुला हुआ है कि आराम से आप जाके बैठ बैठ जाएँ। समटाइम्स होता है कि बंद कर देते हैं रास्ते, लेकिन इस टाइम पे फजर के टाइम पे खुला हुआ है। तो अब मैं अंदर जाऊंगा इंशाल्लाह और वीडियो को मैं यहीं पर ही ख़त्म करूंगा। मिलते हैं आपसे, आप लोगों से नेक्स्ट व्लॉग पे मिलूंगा और नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा, शेयर करूँगा कुछ चीज़ें आप, आप लोगों को दिखाऊंगा। तो आप लोग जब तक चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि व्लॉग्स आप लोगों को मिलते जाएँ। अपनी दुआओं में मुझे याद रखेंगे। Thank you so much. सलाम वालेकुम।